Friends, JOON PHYSIOTHERAPY channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Shoulder Joint muscle strengthening exercises, specially rotator cuff strengthening exercises in lying position. हम इन एक्सरसाइज को आपको इंग्लिश अल्फ़ाबेटिक सिंबॉलिक वे में बताएंगे ताकि ये आसानी से और सीक्वेंस वाइज इजीली याद रह सकें। ये हैं I exercise, T exercise, Y exercise and W exercise. First exercise I exercise. Friends, इस एक्सरसाइज में हमारी बॉडी की एक्सरसाइज करते हुए जो शेप बनती है वो इंग्लिश के कैपिटल लेटर आई की शेप में होती है, मीन्स एक सिर्फ खड़ा डंडा होता है। इस एक्सरसाइज को करते हुए हमारा सिर से पंजों तक का पूरा शरीर बेड के टच में होता है और हाथ कानों के साइड से टच करते हुए ऊपर इस तरह से उठाते हैं। इनिशियली दो से चार सेकंड भी बाजुओं को ऊपर उठाकर रखना मुश्किल होता है, लेकिन जब हमारी प्रैक्टिस होने लगती है डेली एक्सरसाइज करते हुए, तब सात से दस दिन में दस सेकेंड होल्ड के साथ पंद्रह काउंट का एक सेट और फिर दो सेट इस एक्सरसाइज को कंटिन्यू रखना है ताकि अच्छे से शोल्डर की स्ट्रेंथ गेन हो सके। नेक्स्ट एक्सरसाइज है टी एक्सरसाइज। इस एक्सरसाइज में भी हाथों को बाहर की तरफ फैलाते हुए बॉडी के साथ टी बनाते हुए ऊपर उठाना है। इस एक्सरसाइज को करना आई एक्सरसाइज से थोड़ा सा इजी महसूस होता है। Initially first three to five days तक आप इस एक्सरसाइज को करते हुए हाथों को पाँच से सात सेकंड ही बड़ा मुश्किल से रोक पाएंगे। धीरे धीरे ये एक्सरसाइज प्रैक्टिस में आ जाएगी तो आपकी स्ट्रेंथ गेन होने लगेगी, तो इस एक्सरसाइज को करना थोड़ा है इजी हो जाएगा और आप टेन सेकेंड्स होल्ड के साथ भी इस एक्सरसाइज को इजीली कर पाएंगे। इनिशियली इस एक्सरसाइज को भी आपने वन सेट में पंद्रह रिपीटेशंस के साथ कंप्लीट करना है। उसके बाद पंद्रह पंद्रह रिपीटेशंस के दो सेट पर इस एक्सरसाइज को कंटिन्यू करना है जब तक आपकी शोल्डर की अच्छे से स्ट्रेंथ गेन ना हो जाए, मींस Rotator Cuff इंजरी ठीक ना हो जाए। नेक्स्ट एक्सरसाइज है वाई एक्सरसाइज। इस एक्सरसाइज में हाथ बॉडी के साथ वाई शेप बनाते हुए ऊपर की तरफ इस तरह से उठेंगे।
ये एक्सरसाइज दिखने में बहुत आसान है, लेकिन काफ़ी एफर्ट के साथ करनी पड़ती हैं। इन पेशेंट की मसल्स काफ़ी अच्छी हैं, इनको Rotator Cuff इंजरी है। बेसिकली अभी जो ये एक्सरसाइज कर रहे हैं वो Rotator Cuff Strengthening Exercises हैं। आपने ध्यान दिया कि जब ये ऊपर वेट उठाते हैं तो इनका हाथ झटके के साथ ऊपर उठता है। इन्होंने हाथ में वेट कफ लिए हुए हैं क्योंकि हमारी एडवांस एक्सरसाइजेस वेट के साथ रहती हैं। उन्हीं एक्सरसाइजेस को हम वेट के साथ शुरू कराते हैं जो हमने पहले की थी। आप लोगों ने इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि कोई भी एक्सरसाइज करते हुए, वेट को ऊपर उठाते हुए या अपना बॉडी पार्ट ऊपर की तरफ उठाते हुए जिसमें आपको इस तरह की एक्सरसाइज करनी पड़ती है, झटके के साथ अपने शरीर को नहीं उठाना, इतना आराम से आपने एक्सरसाइज को स्मूथली करना है जो इन्होंने लास्ट टाइम किया। आई एक्सरसाइज और टी एक्सरसाइज की तरह इस एक्सरसाइज को भी इनिशियली चार से पाँच सेकंड के लिए होल्ड रखना है। उसके बाद जैसे प्रैक्टिस होने लगेगी आपकी होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ती चली जाएगी, मीन्स आप लंबे टाइम तक हाथ को ऊपर उठा पाएंगे। फिर आपने टेन सेकेंड्स होल्ड के साथ फिफ्टीन रिपीटेशन के साथ इस एक्सरसाइज को करना है और दो सेट में इस एक्सरसाइज को बाद में कंटिन्यू रखना है। Next exercise means fourth exercise है डब्ल्यू एक्सरसाइज। इस एक्सरसाइज में हाथों की पोजीशन बॉडी के साथ डब्ल्यू की शेप बनाएगी। बॉडी को स्टेबलाइज करते हुए हाथों को फ्लोर से ऊपर उठाकर रखना है। जितना हो सके एल्बो और पाम यानी कि कोहनी और हथेली एक साथ ऊपर पैरेलल टू फ्लोर रहें तो एक्सरसाइज करते हुए अच्छे से स्ट्रेंथ गेन कर पाएंगे। ये एक्सरसाइज करते हुए पेशेंट जनरली क्या मिस्टेक करते हैं उसके बारे में हम अभी डिस्कस करेंगे। आप इन पेशेंट को करते हुए देखिए कितना एफर्ट इनको ये एक्सरसाइज करते हुए लगाना पड़ रहा है और इनका जो ऊपर उठाने का तरीका है हाथ को वो गलत है। इनकी कोहनी पहले ऊपर उठ जा रही है, पाम को ये उठाने की कोशिश कर रही हैं लेकिन ताकत कम होने की वजह से ये अच्छे से ऊपर नहीं उठा पा रही, लेकिन ये अपनी तरफ से कोशिश बहुत ही ज़्यादा अच्छी कर रही हैं। धीरे-धीरे प्रैक्टिस के साथ ये चीज़ आ जाती है कि कोहनी और पाम एक साथ ऊपर उठें। ये देखिए, अब इनका, इन्होंने पाँच छः बार प्रैक्टिस की है, उसी के साथ ही कोहनी और हथेली दोनों एक साथ ऊपर उठने लगी हैं, लेकिन फिर भी इनको काफ़ी एफर्ट करना पड़ रहा है, काफ़ी कंपन है इनके हाथ में। आपके साथ भी ये इस तरह से प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन काम डाउन रहिए, अच्छे से एक्सरसाइज कीजिए। फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे जिसमें एडवांस शोल्डर स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेज होंगी, स्पेशली Shoulder Joint की main muscles means Rotator Cuff muscles strengthening exercises.
Friends, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचें। Thank you for watching.